नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 14 मई 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों, आज के दिन के लिए अगर मैं बात करूं तो आज का दिन सोच के समझ के बिताने की ज़रूरत है। कार्यक्षेत्र में आपके ऊपर थोड़ा सा प्रेशर पड़ सकता है, कम्युनिकेशन को इंटैक्ट रखने की ज़रूरत है। कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में, परिस्थितियों में, विचारधाराओं में नहीं देखने को मिलेगा। जिस तरह से सिचुएशंस चल रही है वैसे चलने दीजिए। नकारात्मक ऊर्जा को अपने आप से दूर रखिए, खान पान पे नियंत्रण रखिए। खा, खाने के साथ साथ आज के दिन आपको अपने लिए विश्राम या विराम लेने की भी ज़रूरत है। उन सभी थॉट प्रोसेस से, उन सभी परिस्थितियों से थोड़ा सा ब्रेक लीजिए जो आपको स्ट्रेस्ड आउट जोन में लाकर खड़ा करती हैं। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको सता सकती हैं। वृषभ राशि वालों, आज के दिन आपको भी अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा संवेदनशील होने की ज़रूरत है। कार्यक्षेत्र में उन्नति की परिस्थिति बन चुकी है, पराक्रम में वृद्धि रहेगी, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा रहेगा। सेकंड हाफ के दौरान कार्यक्षेत्र में कोई महत्वपूर्ण सूचना मिल सकती है जो आपके लिए बहुमूल्य साबित हो सकती है। आर्थिक स्थिरता बनी रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, लेकिन छोटी मोटी स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आज के दिन आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी दे सकती है। इसलिए आज के दिन आपको सोच के समझ के स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा संवेदनशील रहने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन आप सभी उन पेंडिंग मैटर्स को भी अरेस्ट या अटेंड कर पाएंगे जो इतने समय से आपके लिए पेंडिंग हो रहे थे और आप सोच रहे थे कि आगे बढ़ना है और अब बढ़ते बढ़ते उसमें नेगेटिविटी या ब्लॉकेज आ रही थी। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, प्रोफेशनली सिचुएशन सही रहेंगी, कामकाज में इजाफा होते हुए देखेंगे। आपके लिए ऑर्गेनाइजेशन में, संस्था में, आपके निजी व्यवसाय में सब तरफ से अपना कद बढ़ता हुआ देखेंगे। साथ ही साथ सामाजिक साख और प्रतिष्ठा भी बनी रहेगी। कार्यक्षेत्र में आपके ऊपर लोगों की डिपेंडेबिलिटी बनती हुई नजर आएगी, रिलायबिलिटी फैक्टर इंक्रीज होगा। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए पॉजिटिव माना जा सकता है। सब तरफ से आप अपनी सिचुएशंस को अनुकूल होते हुए देख सकते हैं। पारिवारिक स्थिरता भी बनी रहेगी। छोटा मोटा गेट टुगेदर भी परिवार में आज के दिन आप, आपको देखने को मिल सकता है, जो आपके जीवन में चल रहा कोई स्ट्रेस को बैलेंस करके जा सकता है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। सिचुएशंस कर्क राशि वालों बिल्कुल बिल्कुल पॉजिटिव हैं, आपके लिए कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सब तरफ से आपको सोच के समझ के बढ़ने की ज़रूरत है। आ, कुल मिला के आपने काम भर का बैलेंस तो बना लिया है, संतुलित होकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। कार्यक्षेत्र में भी आपके लिए पूर्णता बनी हुई है, वैसे भी आपके लिए सब तरफ से पॉजिटिविटी बनी हुई है। जिस तरह से, जिस पेस से आप चलते जा रहे हैं, देखेंगे कि अपने लिए आप पॉजिटिविटी अंकित अंकित कर पा रहे हैं। साथ ही साथ परिवार का साथ आज के दिन आपको और ज़्यादा इनेबल्ड या कॉन्फिडेंट बनाकर लेकर जा सकता है।
बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करने का है। आज का दिन आपके लिए उन सभी परिस्थितियों को रिव्यू करने का है जहां पर निवेश से संबंधित आपको कोई चिंता हो रही थी। साथ ही साथ अगर आपने ऋण लिया हुआ है और रीपेमेंट कैपेसिटी आपकी नहीं बन पा रही है, उसके लिए भी कुछ ना कुछ रास्ता आज के दिन निकलता हुआ आपको दिखाई देगा। किसी व्यक्ति विशेष की मदद की तरफ से कोई महत्वपूर्ण संदेश या सूचना आपको उनकी तरफ से मिल सकता है। किसी व्यक्ति विशेष की तरफ से जो भी हेल्प आ रही है अगर आप वो लेते हैं, ये व्यक्ति विशेष आपके परिवार का वृद्धतम सदस्य भी हो सकता है। अगर आप उनकी राय को, सलाह को, मशवरा को मानेंगे या कंसिडर करेंगे तो आपकी सिचुएशंस और पॉजिटिव होते हुए आप देखेंगे। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, सिचुएशंस अनुकूल रहेंगी, समानता रहेगी, कुछ खास नयापन आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा। आज के दिन ट्रांजिशन या ट्रांसफॉर्मेशन के रूप में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आपके लिए महत्वपूर्ण होती जाती हैं अगर आप लॉन्ग टर्म अपनी स्टेबिलिटी देखना चाहें तो। अगर आज के दिन कुछ ऐसे अवसर आ रहे हैं जहां पर मकान चेंज करने का, प्रीमाइसेस चेंज करने का, रिलोकेशन करने का, दूसरे शहर में या देश में बसने की अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं या विचार आ रहा है, तो उस पर आपको आज के दिन सोचने की, समझने की ज़रूरत है, क्योंकि ये हो सकता है आपके लिए एक लॉन्ग टर्म अच्छी अपॉर्चुनिटी साबित हो सके। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करने का है। आज का दिन सामान्यतः जाएगा, कॉन्फिडेंस लेवल में थोड़ा सा आज के दिन कमी महसूस करेंगे, लेकिन आपको सोच के समझ के चलने की ज़रूरत है। अपने आप को स्ट्रेस्ड आउट ना करिए। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक ऋण अब साझा होता हुआ नजर आएगा, उसमें भी रिपेमेंट की परिस्थितियां रास्ता बनेगा और आपके इनकम के रिसोर्सेज या इनकम आने के जो सोर्स हैं वो भी अब आज के दिन बढ़ते हुए नजर आएंगे। कामकाज के सिलसिले में छोटी मोटी ट्रैवलिंग हो सकती है, लेकिन स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा आज के दिन संवेदनशील बने रहने की आपको कोशिश करनी चाहिए। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। मन आपका शांत रहेगा वृश्चिक राशि वालों, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए। साथ ही साथ आज के दिन कार्यक्षेत्र में कुछ नई आपके लिए कामकाज आ सकता है जो आपकी सिचुएशंस को और ज्यादा प्रभावशाली बनाकर जा सकता है। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव अब कहीं ना कहीं किसी निष्कर्ष पे या सोल्यूशन पे आएगा और आपके निजी संबंधों में आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। कम्युनिकेशंस को आपको इंटैक्ट रखकर आगे बढ़ने की जरूरत है। कार्यक्षेत्र में आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है। आप अपने एफर्ट्स के द्वारा ही आज के दिन आप अपने पराक्रम में वृद्धि होते हुए देखेंगे। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, सामान्यतः परिस्थिति बनी रहेगी, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। परिवार में भी परिस्थिति अनुकूल रहेगी। ट्रैवलिंग आपके लिए इंडिकेटिव है। आपके स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है। पैर में चोट लगने की पूरी पूरी परिस्थिति बनी हुई है। साथ ही साथ आज के दिन खान पान पे भी नियंत्रण रखेंगे तो परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल या पॉजिटिव होती हुई नजर आएंगी। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा संवेदनशील रहने की भी आज के दिन जरूरत है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। नया कामकाज शुरू करने की सोच रहे हैं मकर राशि वालों, तो आज का दिन आपके लिए महत्वपूर्ण माना जा सकता है।
आज के दिन आप जिस तरह के कुछ भी एफर्ट्स करना चाहते हैं जहां पर आपके लिए और पॉजिटिव सिचुएशंस हो जाएं, तो आज के लिए आपके लिए कोई लाभदायक सिचुएशन, परिस्थिति, अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ सकती है जो आपको और मजबूत करके जा सकती है। साथ ही साथ आपके किसी व्यक्ति विशेष के थ्रू आपको एक महत्वपूर्ण राय मिल सकती है जो आपको और ज़्यादा प्रभावशाली इन टोटलिटी में बनाकर जा सकती है। वो राय, सलाह, मशवरा या कोई सूचना या संदेश। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन सामान्यतः जाएगा। कामकाज में थोड़ा सा एंग्रॉस्ड रहेंगे। अपने आप को आपको सॉर्टेड रखते हुए आज के दिन को बिताने की कोशिश करनी चाहिए। सेकेंड हाफ के दौरान थोड़ा सा कम्युनिकेशन में क्लैरिटी रखेंगे। कार्य क्षेत्र में ट्रांसपेरेंसी बरतते हुए कम्युनिकेशन को इंटैक्ट रखते हुए आगे बढ़ने की ज़रूरत है। कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग या मिसकम्युनिकेशन हो सकता है। साथ ही साथ लंबे समय से यह भी हो सकता है कि आप जिस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं उसमें चलते चलते आपको कोई विराम या ब्लॉकेज देखने को मिल सकता है। मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं आपकी प्रबल रहेंगी। स्ट्रॉन्गेस्ट तरीके से चलते चलिए, बस सूझबूझ का आज के दिन परिचय देने की जरूरत है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आपके लिए कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को आज के दिन नहीं मिलेगा। जैसा चल रहा है चलने दीजिए। काफ़ी पॉजिटिव सिचुएशन आज के दिन आपको महसूस होगी। पराक्रम में भी वृद्धि रहेगी, कम्युनिकेशन भी सही रहेगा, कॉन्फिडेंस लेवल में भी इजाफा रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं भी कम होती हुई नजर आएंगी। ट्रैवलिंग आप अपने लेजर आवर्स को अगर देखते हुए करें, यानी कि आपका स्ट्रेस अगर आपको बैलेंस करना है तो आप लॉन्ग ड्राइव पे आज के दिन जाने की सोच सकते हैं। साथ ही साथ नई योजनाओं पे आज के दिन काम कर सकते हैं। लाइफस्टाइल भी आपका इंप्रूव होता हुआ नजर आएगा। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए पॉजिटिव माना जा सकता है। परिवार में भी स्थिरता बनती हुई देखेंगे। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।